Dear student, we have to discuss about the learning and the culture formation. जब हम कल्चर की बात करते हैं तो कल्चर के अंदर जो है हमारे पास जो अगला स्कूल कल्चर की मैं बात कर रहा हूँ, तो स्कूल कल्चर के अंदर जो अगला इम्पोर्टेंट फैक्टर है वो है हमारे पास attitude and the values. Values क्या होती हैं, थोड़ा सा हम उसके ऊपर बात कर लें। वैल्यूज़ बुनियादी तौर पर standard of good and bad है। एटीट्यूड जो है वो हमारी फीलिंग्स हैं, हमारे इमोशंस हैं, और ये हमारी फीलिंग्स और हमारे इमोशंस जो हैं ये जब आउटपुट की सूरत में आते हैं तो हमारा बिहेवियर डेवलप होता है। यूँ समझ लें कि अगर मैं उसको एक और अंदाज में बात कर दूँ तो मैं ये कह सकता हूँ कि हमारा जो बिहेवियर है, हमारी जो आउटपुट है, ये बुनियादी तौर पे बेस करती है हमारे एटीट्यूड के ऊपर और हमारे वैल्यूज़ के ऊपर। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम बिहेवियर मॉडिफिकेशन की बात करते हैं, बिहेवियर डेवलपमेंट की बात करते हैं बच्चे के अंदर, और ये क्वालिटी एजुकेशन का एक पार्ट है, तो हमें क्या करना पड़ेगा? हमें उनके एटीट्यूड्स और वैल्यूज़ के ऊपर फोकस करना पड़ेगा। यानी उनके अच्छाई और बुराई के जो पैमाने हैं उनको हमें एक नए अंदाज में बयान करके उसको कंस्ट्रक्ट करना पड़ेगा। उसकी फीलिंग्स को हमें फोकस करना पड़ेगा, क्योंकि इन दोनों ने मिलके हमारे पास आउटपुट देनी है, और वो आउटपुट क्या देनी है, वो बिहेवियर होना है। अब हम जब कल्चरल पैरामीटर्स की बात करते हैं तो स्कूल कल्चर के अंदर एक जो इम्पोर्टेंट फैक्टर है वो हमारे पास है behaviour modification and behaviour development. इसके ऊपर थोड़ा सा ऑस्ट्रेलिया के अंदर भी काम हुआ, डेवलप कंट्री के अंदर वो शामिल है, उन्होंने इसको डिमॉन्स्ट्रेट भी किया अपने एक होलिस्टिक कंसेप्ट के अंदर। लेकिन हम जब बात लिंक करते हैं हमारे उसके साथ, डेवलपिंग कंट्री के साथ, और फिर क्वालिटी ऑफ लाइफ के साथ, और जब हम इसको लिंक करते हैं तो क्वालिटी ऑफ लाइफ जो है वो डिपेंड कर रही है क्वालिटी ऑफ एजुकेशन के साथ, और क्वालिटी ऑफ एजुकेशन जो है वो डिपेंड कर रहा है उसका एक पैरामीटर, क्योंकि इससे पहले हम कल्चर के अंदर स्किल्स की भी बात कर चुके हुए हैं, हम टीचिंग लर्निंग प्रोसेस की भी बात कर चुके हुए हैं, तो उनमें एक पैरामीटर जो है वो हमारी बिहेवियर मॉडिफिकेशन भी है।
अब ये जो हमारे पास बिहेवियर मॉडिफिकेशन है बच्चों के अंदर, ये बुनियादी तौर पर उसके जो वैल्यूज़ और एटीट्यूड हैं ये आगे लिंक करते हैं उसके इंटरेस्ट के साथ। इसका मतलब है कि जब हम कल्चरल कॉन्टेक्स्ट के अंदर हम बात करते हैं, उसको अंडरस्टैंड करने की बात करते हैं, तो कल्चर्स के अंदर वेरिएशंस हैं, मुख्तलिफ इंटरेस्ट हैं। अब मुख्तलिफ इंटरेस्ट जो हैं उनके अंदर मुख्तलिफ एटीट्यूड्स हैं और मुख्तलिफ वैल्यूज़ डेवलप होती हैं। अब सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या चाहता है? सस्टेनेबल डेवलपमेंट के अंदर हमारा फोकस है कि हम यूनिफॉर्मिटी लेके आएँ पूरी दुनिया के अंदर, डेवलपिंग कंट्रीज और डेवलप कंट्रीज। अब इन दोनों को हमने जब एक लाइन पे लेके आना है तो इसका मतलब ये है कि हमारा जो कल्चर कल्चरल पार्ट है, जो स्कूल कल्चर से शुरू होता है और हमारी सोसाइटी के कल्चर में वो शिफ्ट होता है, उसके अंदर जो हमारा फोकस है वो हमारा एटीट्यूड्स, वैल्यूज़ और इंटरेस्ट, इसको भी हमें मॉडिफाई करने की ज़रूरत है, इसको भी बेहतर बनाने की ज़रूरत है। अब हमें एक छोटी सोच से निकलकर हमें एक ब्रॉड कंसेप्ट की तरफ जाना होगा। हमें सोचना ये होगा कि मैं अगर सोचता हूँ मैं पाकिस्तानी हूँ, लेकिन पाकिस्तान के साथ साथ मैं इंटरनेशनल कम्युनिटी का मेंबर भी हूँ। जब मैं इंटरनेशनल फिनोमिना में यानी डिफरेंट अफेयर्स के अंदर मैं इंटरनेशनली या ग्लोबली अपने आप को सोचना शुरू करूँगा और जब सोचने की कोशिश करूँगा तो उसके लिए मुझे ज़रूरी है कि मेरी अंडरस्टैंडिंग, मेरा कल्चर कॉन्टेक्स्ट, मेरे एटीट्यूड्स, मेरी वैल्यूज़, मेरे इंटरेस्ट, ये और ये तमाम के तमाम जो है जो मैंने क्वालिटी एजुकेशन का हिस्सा बनाए हुए हैं, इसकी अलाइनमेंट होनी चाहिए हमारे इंटरनेशनल फिनोमेना, हमारे ग्लोबल विलेज के साथ, हमारी इस सोच के साथ कि बाय मीन हमारा एक कल्चर तो मौजूद है जो हमारा इंडिविजुअल कल्चर है, कंट्री कल्चर है, लेकिन उसके साथ साथ हमारा एक इंटरनेशनल कल्चर भी है। और इंटरनेशनल कल्चर के ऊपर, इसके ऊपर जब हम पीस की बात करते हैं और जस्टिस की बात करते हैं, वो भी यहाँ जाके इसके साथ लिंक होती हैं बातें, तो ओवरऑल हमें हमारे जो कल्चरल पैरामीटर्स हैं क्वालिटी एजुकेशन के अंदर इस बिहेवियर मॉडिफिकेशन के ऊपर भी फोकस करने की ज़रूरत है।